हेलो फ्रेंड्स, SD चैनल में आपका स्वागत है, ये देखिए, आज मैं बहुत ही सुन्दर स्वेटर डिजाइन लेकर आई हूँ, इस डिजाइन को आप स्वेटर में डाल सकते हैं, ये देखिए कितना सुन्दर बना है, ये इसका फ्रंट है और ये इसकी बैक साइड है, य दूसरी साइड से उल्टा-उल्टा बनेगा, ये देखिए, कितना सुन्दर बना है, अब मैं आपको बनाना बताऊंगी, ये कैसे बनाया गया है, ये 11-11 का मल्टिप्लाई किया गया है, यानि कि 11-11 फंदों का मल्टिप्लाई किया गया है, तो 11 फंदों के बीच में से हमे है यह फर्स्ट फंदा स्लीप करेंगे वन तो थ्री थ्री फंदे हम सीधे बुनेंगे फर्स्ट रो डालनी है इस परकार से यह दो फंदे जो है इन दो का एक करेंगे ऐसी फिर दागा आगे किया अब बीच के तीन फंदे हम सिंपल बुने हैंगे वन तो थ्री थ्री फंदे हमने सिंपल बुने फिर दागा आगे किया इस फंदे को पल्टा और यहां पर इस फरकार से तो का बुन किया अब बीच के सभी फंदे सीधे बुनेंगे यह देखें इस फरकार से बुनेंगे यह कितने फंदे हुए इस पर हमने चैन बुनी है यह छोड़ देंगे वन तो थ्री फोर फाइव शिक्स सेवन सेवन फंदे हमने सीधे बुनेंगे अब फिर ऐसे ही यहां से यहां तक हमारी एक डिबी शुरू बन जाती है और अब यहां पर यह दूश की यह दिखें तो का एक करेंगे दागा आगे किया फिर ऐसे ही एक फंदा सीधा बुना दो ती तीन फंदे सीधे बुनने के बाद फिर दागा आगे किया इस फंदे को गुमाए दूसरी साइड की चैन इस पर पैर से बनाएंगे फिर तीन फंदे यहां पर सीधे बुनेंगे अगर आपको दूसरी डिब्बी आगे डालनी है तो यहां पर सेवन फंदे उल्टे सीधे बुनने और फिर से चैन बुना रहे यह देखिए हमाने ऐसे ही थ्री फंदे हमारे यहां एक फंदा सीध किया है अब उल्टी साइड में पूरी रो उल्टा उल्टा कम्प्लीट करनी है यह उल्टी साइड कम्प्लीट हो गई अब देखिए आगे कैसे करना है यह देखिए यह एक फंदा सीध करेंगे अब यहां के यह बचे हुए फंदे जो हैं इनको हम उल्टा बुनेंगे यह दो फंदे उल्टे बुने दागा पीछे किया अब यहां पर दो का एक करेंगे दागा आगे किया और यह देखिए कैसे बुनना है इसी चैन के उपर जाली के उपर जाली डालेंगे और यह बीच के सभी फंदे हम सीधा बुनेंगे थ्री फंदे थे बीच में टू फंदे साइड के आगे एनकी फाइफ फंदे सिम्पल बुनेंगे फिर दागा की करेंगे इस फंदे को इस परकार से गुमाया और दो का एक करेंगे अब यह बीच के फाइफ फंदे हम उल्टा बुनेंगे फाइफ फंदे उल्टे बुने दागा पीछे अब यहां पर इन टू फंदे की चैन बुनेंगे फिर दागा आगे करेंगे यहां पर जाली डालेंगे और यह फाइफ फंदे शीदे बुनेंगे फिर जाली डालेंगे यहां पर दो फंदे जो यह बचे हैं इनको हम उल्टा बुनेंगे यह देखिए इस परकार से बनाना है इसको अब उल्टी साइड उल्टा उल्टा कम्प्लीट करेंगे पूरी रो उल्टा उल्टा कम्प्लीट करेंगे यह उल्टी साइड कम्प्लीट होगे यह देखिए अब आगे कैसे करेंगे यहां देखिए एक फंदा सिलिप किया एक फंदा उल्टा बुना दागा पीछे और एक यह उल्टा, एक यह सीधा, दोनों फंदों को एक करेंगे, फिर दागा आगे किया, और यहां पर बीच के सब भी फंदे सीधा बूने जाएंगे, फिर दागा आगे किया ये चैन वाला फंदा ऐसे पल्टा और इसके साथ अटेच करके दो पाइग किया बीच के तीन फंदे हम उल्टा बुनेंगे फिर दागा पीछे किया अभी धर से भी ऐसे ही टू फंद का वन करें दागा आगे यहां पर जाली डाली बीच के सेवन फंदे सीधे बुनेंगे सेवन फंदे सीधे बुनें दागा आगे इस फंदे को ऐसे गुमा कर दो का एक करेंगे ये देखे इस परकार से हमारी पूरी रों कम्प्लीट हो जाती है अब उटी साइड से उटी साइड में सभी रों हमारी उटा उटा चलेंगे ये हमारी उटी साइड कम्प्लीट हो वही है अब देखे आगे सीधी साइड अब यहां पर ये एक फंदा ये यहां बचा है इसको हम सीधा बुने लेंगे ऐसी दागा आगे किया और पूरी सलाई इसी परकार से कम्प्लीट करेंगे अगर इस वीडियो के बारे में आपको कोई जानकारी चाहिए तो आप कोमेंट करके ऊच सकते हैं ये देखी यहां पर बीच में हमारे यां एक फंदा बचेगा आइसे उटा किया फिर इधर से भी दो पाइक किया और ये बीच के पूरे नाइन फंदे हम उटा सिधा सिधा बुनेंगे दागा आगे अब इसको गुमाया पर ऐसे ये देखी पूरी रोब कम्प्लीट हुआ है इस परकार से हमारी ये आप डिब्भी यहां से लेकर यहां तक हाफ डिब्भी बनी है अब हाफ डिब्भी आगे देखी कैसे बनेगी ये ऊटी साइड बहुत ہी सुन्दर डिजाइन है और बहुत ए आसान है यह उटी साइड कम्प्लीट हो गई, अब आगे देखिए कैसे करेंगे, अब हमें कोई फंदा नहीं घटाना है, पूरी रो को सिम्पल बुनना है, शेदी साइड से पूरी रो इस परकार से सिम्पल बनाएंगे, यहाँ पर जाली डालने थी, लेकिन हम जाली नहीं डालेंगे, ऐसे ही सिम्पल बुनेंगे, यह एक फंदा उल्टा है, तो इस फंदे को हम उल्टा बनेंगे, दागा पीछे किया, फिर और बाकी के सभी फंदे हम सीधा बनेंगे, पूरी रो इस परकार से कम्पलीट करनी है, शर्फ एक फंदा बीच में उल्टा बनना है, यह दिखे, अब उल्टी साइड, उल्टी रो ऐसे ही उल्टा उल्टा, कम्पलीट होई, यह दिखे, यह उल्टी साइड कम्पलीट होगे है, अब सीधी साइड से, अब हमें यहाँ पर आप डिबी, यह दिबी हमारी बन्द होगी, और यहाँ पर नई डिबी स्टार्ट होगी, यह कैसे करेंगे, यह दिखे आप, यह पंदा हम सीधा बनेंगे, जो पहले चैन वाला पंदा था, इस पंदे को हम सीधा बनेंगे, और जो यह फर्स्ट वाली जाली वाला पंदा है, इस पर चैन बनाएंगे, दागा आगे किया, और यहाँ पर चैन बनेंगे, इस पंदे को गुमाया, और इस पंदे पर चैन बनाएंगे ये देखे है और बीच के ये 70 फंदे ऐसे ही सिधा सिधा बुने जाएंगे ये 70 फंदे हमारे सिधे बुने गए अब यहाँ पर देखिए आप ये चैन वाला फंदा है इससे पहले हमारे 2 फंदे हैं इन 2 फंदों की चैन बनेगे ऐसे है फिर दागा आगे करें और ये तीन फंदे हम सिधे बुनेंगे फिर दागा आगे किया और यहाँ पर भी ये चैन वाला फंदा लेंगे और ये इसके साथ एटेज करके टूका बन करेंगे ये देखिए बीच के 7 फंदे सीधे बुने जाएंगे बीच के 7 फंदे सीधे बुने गए और इस फंदे को दो का एक करेंगे फिर यहाँ दागा आगे करके इस पर जाले बना देंगे जो चैन हमने पहले बुनी थी उस चैन को हम छोड़ देंगे दूसरी नई चैन शुरू करेंगे इस तरह से देखो यहाँ भी हमने इस चैन को यहाँ छोड़ दिया है और दूसरी नई चैन शुरू की है इसी परकार से उपर अब डिबी यहां से बंद होती जाएगी और यहां पर बीच में नई डिबी शुरू हो जाएगी अब जब अगली स्लाई में आएंगे उल्टी स्लाई बुनने के बाद यहां पर यहां पर 5 अंदे हम उल्टा करेंगी जैसे इस में 500 ऊटे किये थे, इस डिबी में भी 500 ऊटे करेंगे और इसी परकार से डिबी बंद होती चली जाएगी और इसी परकार से बनाईए अगर आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेर कीजिए, कोमेंट कीजिए और सस्क्राइब जिरूर कीजिए